हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। मैग्नेट ब्रेन्स मतलब है फ्री एजुकेशन। आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं होती है। आपको यहां पर सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं कि हम इस वीडियो से क्या पढ़ने वाले हैं। तो हमारा जो ये वीडियो होने वाला है, हम जो चैप्टर पढ़ रहे थे कक्षा नौवीं के इतिहास का, चैप्टर नंबर थ्री था हमारा, नात्सीवाद और हिटलर का उदय। उसमें हमारा जो आज का टॉपिक होने वाला है इस चैप्टर के अंतर्गत, उसमें हम देखेंगे राजनीतिक रैडिकलवाद, रैडिकलवाद का मतलब आमूल परिवर्तनवाद और आर्थिक संकट है ना, इकोनॉमिक क्राइसिस। हम इन इन दोनों बातों को इसमें देखने वाले हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हमने क्या देख लिया था, हमने युद्ध का असर देखा हुआ था। आपने देखा था उसमें कि युद्ध का असर कैसे यूरोप के ऊपर पड़ेगा और यूरोप आर्थिक और मनोवैज्ञानिक तरीके से निचोड़ जाएगा। उस पर जर्मनी के ऊपर भी असर आएगा। जर्मनी में गणराज्य जो बना था, जिसको बाइमर गणराज्य कहते हैं, बाइमर गणराज्य और उसके हिमायती लोगों को लोग नवंबर का अपराधी कहते थे। नवंबर का अपराधी क्यों कहते थे? क्योंकि जो आपकी संधि हुई थी वो नवंबर के अंदर हो जाती है। इनके बाद फिर हमने देखा था कि लोग बदला लेना चाहते थे, बदले की भावना से ग्रसित थे, वो बदला लेना चाहते थे, इसी कारण से सारी बातें उनके द्वारा ये कही जा रही थी। युद्ध का प्रभाव क्या हुआ था यूरोप में, उससे समाज में और राजनीतिक परिवर्तन कर दिया। सैनिकों का गुणगान होने लगा, उनकी जो खंदक मतलब जो उनके बंकर या जो ट्रेंच होते थे वहां पर की उनकी जो जिंदगी थी उसका भी बखान करने लगे। ये सारी बातें हम पिछले वीडियो के अंदर देख चुके थे। अब हम स्टार्ट करते हैं कि भाई हम इस वीडियो में जो हमें राजनीतिक रैडिकलवाद देख रहा है और दूसरा टॉपिक जो हमारा है जिसमें हम आर्थिक संकट देखेंगे। राजनीतिक रैडिकलवाद का मतलब हो गया आमूल परिवर्तनवाद, जो तुरंत परिवर्तन के लिए तैयार है, परिवर्तन चाहता है, वैसी एक विचारधारा जिसको रैडिकलवाद कहा गया है। होगा क्या, हम दो देशों का कंपैरिजन करते हैं, हम दो देशों को लेकर चलते हैं। ये दोनों ही देश काफी शक्तिशाली देशों में से एक थे। एक तरफ हम जहां देखते हैं जर्मनी और दूसरी तरफ वहीं हम देखते हैं रूस को। जर्मनी में हमने देखा था बाइमर गणराज्य की स्थापना होगी और कैसे होगी, ये एक संधि मतलब युद्ध की पराजित हो जाने के बाद जो बरसाए की संधि होगी, तो बरसाए की संधि के पहले सम्राट ने पद त्याग कर दिया, पद त्याग कर दिया तो वहां पर राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन हो गया। राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन हुआ तो वहां की राजनीतिक पार्टियों ने क्या किया, जर्मनी के अंदर गणराज्य स्थापित किया। वैसा ही रूस के अंदर भी कुछ घटनाएं चल रही थी, वहां पर भी कुछ ऐसी कोशिशें चल रही थी। गणराज्य स्थापित हुआ और उस गणराज्य के अंतर्गत ही आप देखेंगे वहां पर एक लीग या एक पार्टी बनाई गई, इसको कहते हैं स्पार्टकिस्ट लीग कहलाती है। ये किसकी तर्ज पर बनाई गई, जो रूस में बोल्शेविक क्रांति हुई थी उसी बोल्शेविक क्रांति के तर्ज पर जर्मनी में क्या बनी, स्पार्टकिस्ट लीग की स्थापना की गई।
क्या होती है ये स्पार्टकस लीग या बोल्शेविक क्रांति के अंतर्गत क्या था? तो आपको पता होगा कि बोल्शेविक क्रांति में मजदूर वर्ग बहुत जुड़ा था और वो अपनी मांगों को लेकर बात करते थे, मांग नहीं होती थी, वो विद्रोह किया करते थे। ऐसे ही स्पार्टकस लीग जो है उसने क्या किया, ये बन गई तो उसने क्रांतिकारी विद्रोह की योजना को अंजाम दिया। उसने कोशिश की कि हम कुछ क्रांतिकारी विद्रोह करते हैं और ऐसी कई सारी योजनाओं को उसके द्वारा अंजाम दिया गया। अब क्या हुआ कि जो गणराज्य बन गया था, देखना होता क्या है, समस्या क्या आती है, समस्या ये आती है कि आपने एक ऐसा देश है कि जो अपमान से लदा पड़ा है, इतना अपमानित हो गया है और उस पर आप एक एकदम सॉफ्ट सा शासन आप लेकर आ गए हैं। तो वो शासन नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि पहले बदला हो जाए, है ना, पहले बदला ले लिया जाए। वो वैसा गणराज्य की स्थापना नहीं चाहते थे। और गणराज्य को जो बाइमर गणराज्य या बाइमर रिपब्लिकन बना था उसको तो वो जिम्मेदार मानते थे कि हमारे अपमान में ये भी जिम्मेदार है, इसलिए तो उनको अपराधी, नवंबर का अपराधी कहा गया था। तो वहां पर जो ऐसे लोग थे जो बदले की भावना से ग्रसित थे, वो बदले की भावना वाले लोग क्या चाहने लगे, सोवियतें, है ना। सोवियत क्या है, एक तरीके की यूनियन तरीके का होता है। सोवियतें चाहने लगे, सोवियत सरकार बनाना, हर एक जगह की अपनी सोवियतें हो ना, सिंगल पार्टी तरीके का कॉन्सेप्ट होना चाहिए वहां पर, जैसा रूस में हमने देखा हुआ था कि रूस के अंदर भी सोवियतें हुआ करती थी। सोवियतों की मांग न कर दी, मजदूर और नागरिकों के द्वारा जगह जगह पर अलग अलग शहरों पर ऐसी सोवियतें बनाना स्टार्ट कर दिया। जर्मनी की जो एक शहर है, जर्मनी की जो राजधानी, इसको आप बर्लिन के नाम से जानते हैं। बर्लिन में सारी गलियां ऐसे राजनीतिक नारों से गूंजी हुई थी जहां पर सोवियत के शासन के लिए नारे लगाए जा रहे थे। ये सोवियत के शासन की मांग कर रहे थे, ऐसी ये सारी मांगें चल रही थी। जो मध्यम वर्ग है या जो मजदूर वर्ग है, किसान वर्ग है, वो सब और नाविक हैं, वो सब क्या चाहते थे कि सोवियत बना दी जाए। तो सोवियत की स्थापना की कोशिश चल रही थी और नारा बड़ा तेज चल रहा था। अभी तक सिर्फ क्या था, बाइमर गणराज्य बना हुआ था, वो काम कर रहा था। तो जो लोग इसके विरोध में थे, मतलब सोवियतों के विरोध में थे, है ना, कौन लोग थे सोवियत के विरोध में, वो थे समाजवादी, कैथोलिक और डेमोक्रेट। ये कैथोलिक, समाजवादी और डेमोक्रेट हमने देखा था कि ये क्या थे, बाइमर गणराज्य के हिमायती थे और इनको ही नवंबर का अपराधी कहा गया था। ये कैसे लोग हैं, ये सोवियत के विरोध में है। तो इनने क्या किया कि ये सोवियत के विरोध में ऐसा ना हो कि सोवियत की सरकार बन जाए, सोवियत जैसा सिस्टम यहां पर आ जाए, है ना, सोवियत तरीके का सिस्टम यहां पर आ जाए। तो इनने क्या किया कि वो आने के पहले ही लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना कर दी, है ना, इनने एक लोकतांत्रिक गणराज्य बना दिया। अब आप देखेंगे कि देश में क्या हो गई, दो तरीके की सत्ताएं आ जाती हैं, दो तरीके की पावर आ गई, है ना। देखना कैसी, हम बात करते हैं जर्मनी के अंदर। जर्मनी में दो प्रकार की मांग चल रही है। कैसी मांग चल रही है, एक मांग हो रही है कि भैया सोवियत बना दो, और दूसरी में क्या बना दिया गया, लोकतांत्रिक, है ना, क्या बना दिया गया, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक गणराज्य बना दिया गया। क्या बना दिया गया? लोकतांत्रिक गणराज्य बना दिया गया। ठीक, ये गणराज्य की स्थापना तो पहले ही हो चुकी थी, जिसको बाइमर गणराज्य कहते थे, फिर इसको लोकतांत्रिक गणराज्य कह दिया गया। सोवियत की मांग करने वाले कौन है? मजदूर हैं और नाविक हैं। मजदूर और नाविक मतलब हम ऐसा कहें कि जो निचला तबका है, जो गरीब तबका है, वो सोवियत की मांग कर रहा है। तो क्या संख्या किनकी ज्यादा होगी? संख्या इनकी ज्यादा हो सकती है। लोकतांत्रिक गणराज्य की मांग करने वाले कौन लोग हैं? लोकतांत्रिक गणराज्य की मांग करने वाले समाजवादी, कैथोलिक, डेमोक्रेट, ये हिमायती हुआ करते थे गणराज्य के। यही लोग नवंबर के अपराधी भी कहलाए थे। अब पावर में ये पहले थे क्योंकि ये गणराज्य की स्थापना कर चुके थे, तो इनने क्या किया कि स्थापना करवा दी किसकी? लोकतांत्रिक तरीके गणराज्य की। और अभी मांग किसकी चल रही है कि भैया इसकी बड़ी जोरों से मांग चल रही है कि आप सोवियत बना दो, और मजदूर नाविक मांग कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं। बर्लिन में जगह जगह पर नारे लग रहे हैं, रैलियां निकल रही हैं, लोग आंदोलन कर रहे हैं। तो जब इनके शासन, जो आपने नया नया अभी शासन ये वाला बना दिया गया है, इसके विरोध में इसके नारे लगेंगे, तो जो लोकतांत्रिक गणराज्य में लोग बैठे हुए हैं उनको कैसा लगेगा? अच्छा या बुरा बताइए, कैसा लगेगा इनको? अच्छा लगेगा कि बुरा लगेगा? इनको तो बड़ी मिर्ची लगेगी, हमने जो बना दिया उसका विरोध, तो इनको तो बड़ी मिर्ची लगेगी। मिर्ची लगेगी तो फिर क्या होता है, जब इनको बुरा लगेगा तो फिर उसका उपाय करेंगे, उसका इलाज किया जाएगा। तो ये लोग क्या करेंगे, जो इनकी मांगे चल रही हैं, इन मांगों को क्या करेंगे, दबा दिया जाएगा, उनको कुचल दिया जाएगा। देखिए कैसे कैसे दबा कुचल देंगे, तो सरकार की प्रतिक्रिया सामने आ गई है ना। दो धड़े में जर्मनी बट गया था, एक ने लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना कर दी और दूसरे लोग जो नाविक और मजदूर हैं वो सोवियतों की मांग कर रहे थे। तो सरकार की स्थापना हो चुकी थी, गणराज्य बन चुका था। तो जैसे ही सरकार की प्रतिक्रिया आई, सरकार की प्रतिक्रिया मतलब क्या है, गणराज्य की प्रतिक्रिया। बाइमर गणराज्य में जो लोग चुनकर गए हैं उनकी प्रतिक्रिया मतलब सरकार की प्रतिक्रिया। तो इनकी प्रतिक्रिया आई और इन्होंने क्या किया कि सोवियत के लिए जो विद्रोह हो रहा था उसको कुचल दिया, और उसको कुचलने के लिए इन्होंने एक सैनिक संगठन का सहारा लिया, जो पुराने कुछ सैनिक हुआ करते थे, जिसको कहते हैं फ्री कोर संगठन। इस फ्री कोर संगठन की सहायता से उनने सोवियतों के लिए जो विद्रोह चल रहे हैं उसको क्या कर दिया, सोवियत के लिए जो आंदोलन चल रहा है उसको क्या कर दिया, उसको कुचल दिया गया, उसको दबा दिया गया। तो अब आप बताएंगे कि जब दबा दिया गया या कुचल दिया गया, आप देख रहे हैं ना ये फोटो आप देख पा रहे होंगे, ये ऐसे गलियां पटी पड़ी थी, गलियां भरी पड़ी थी जो लोग मांग कर रहे थे, लेकिन फ्री कोर संगठन के माध्यम से इन पर गोली पत्थर चलवा दिए, इनको कुचल दिया गया। कुचल दिया गया तो फिर ये तितर बितर हो गए। तो अब जो जर्मनी दो पार्ट में बट गया था, है ना, और जो नाविक थे, नाविक और कौन थे, मजदूर, इनके द्वारा ही तो डिमांड की गई थी ना सोवियत की, यही लोग सोवियत को चाहने वाले थे। तो क्या ये अब उसको पसंद करेंगे?
जो शासन चल रहा है, जिसने इनके ऊपर गोली चला दी, ये उस चीज को पसंद करेंगे? नहीं करेंगे। तो ये क्या हो जाएंगे, जो गणराज्य बना है, है ना, जो गणराज्य बना है उससे क्या हो जाएंगे, ये विरोधी हो जाएंगे, उसका ये विरोध करना स्टार्ट कर देंगे। ये बात क्लियर कि भाई क्या था, दोनों अलग अलग विचारधारा में चल रहे थे। ये नाविक मजदूर चाहते थे कि सोवियत बन जाए, जबकि ये लोग चाहते थे गणराज्य की स्थापना हो जाए। गणराज्य की स्थापना हो गई तो इन्हें नाविक मजदूरों को मारना पीटना स्टार्ट कर दिया। ये नाविक मजदूर कौन सी पार्टी से जुड़े हुए थे, है ना, स्पार्टकिस्ट लीग जो हुआ करती थी उस लीग से ये जुड़ा जुड़े हुए थे। तो अब जब इनका कुछ नहीं हुआ तो इन लोग सरकार ने प्रतिक्रिया दे दी। तो अब स्पार्टकिस्ट लीग को कुछ करना था, तो स्पार्टकिस्टों, है ना, स्पार्टकिस्टों का मतलब क्या हो गया, जो इस लीग से जुड़े हुए लोग हैं, स्पार्टकिस्ट लीग से जो संबंधित लोग हैं, उनके द्वारा कुछ सामने आया। पहले किसकी प्रतिक्रिया आई, पहले सरकार की आ गई, सरकार के बाद सरकार ने इनको मारा, फिर इनके बाद किसकी आ गई, इन स्पार्टकिस्टों की प्रतिक्रिया आ गई। अब स्पार्टकिस्टों की प्रतिक्रिया में क्या होगा कि ये क्या करेंगे, जर्मनी के अंदर कम्युनिस्ट पार्टी की नींव डाल देंगे। नींव का मतलब समझते हैं ना, उसकी स्थापना कर देंगे, उसको बनाएंगे। कैसी पार्टी, इसको कहा जाएगा कम्युनिस्ट पार्टी। अब कम्युनिस्ट पार्टी आई तो पहले से ही जर्मनी में समाजवादी लोग तो हुआ करते थे। तो अब यहां पर दो, एक ही विचारधारा की दो अलग अलग शाखाएं हो गई, एक को कहा गया समाजवादी और दूसरे कहलाए कम्युनिस्ट या जिनको कहा गया साम्यवादी। जैसे ही कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई तो समाजवादी और कम्युनिस्ट, सॉरी जो समाजवादी और जो साम्यवादी हैं जिनको कम्युनिस्ट कहा गया, इनकी आपस में काफी लड़ाई होने लगी। ये एक दूसरे के घोर दुश्मन थे, 36 का आंकड़ा था, एक दूसरे को फूटी आंख नहीं देखते थे। जब ये दोनों लड़ते रहेंगे तो मौका किसको मिलेगा, मौका मिला किसको, हिटलर को। और दोनों कभी मिलकर हिटलर के खिलाफ बात नहीं कर पाए, हिटलर के खिलाफ मिलकर कभी साझा मोर्चा नहीं खोल पाए। इससे हिटलर को क्या हुआ, हिटलर को मौका मिल गया अपनी तरक्की करने का, और वो क्या हुआ, जर्मनी के सम्राट पर या जर्मनी का चांसलर वो आके जाके बन जाता है, और वो एक फेमस तानाशाह के रूप में प्रसिद्ध होता है। अब बात आती है कि यार ये कम्युनिस्ट या साम्यवादी क्या है और समाजवाद क्या है, समाजवादी क्या है। तो आप देखेंगे समाजवाद क्या है, समाजवाद एक आर्थिक सामाजिक दर्शन है ना। बेसिक अंतर क्या है, समाजवाद आर्थिक सामाजिक दर्शन है, जबकि साम्यवाद क्या है, सामाजिक राजनीतिक दर्शन है, है ना। आर्थिक, वो समाजवाद क्या है, आर्थिक सामाजिक दर्शन है, जबकि साम्यवाद सामाजिक राजनीतिक दर्शन है। एक आर्थिक सामाजिक दर्शन समाजवादी व्यवस्था में धन संपत्ति का स्वामित्व वितरण समाज के नियंत्रण में देने की बात होती है कि भाई इसमें जो धन संपत्ति का वितरण होगा वो समाज के नियंत्रण में होगा। ये लोग आर्थिक, सामाजिक और वैचारिक प्रत्यय मतलब वैचारिक प्रमाण के रूप के तौर पर समाजवाद है ना, निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता है। किस आधार पर कि आर्थिक तरीके से, सामाजिक तरीके से और वैचारिक तरीके से निजी संपत्ति के जो अधिकार हैं उनका ये विरोध करता है। ये क्या करते हैं, साम्यवाद में सामाजिक राजनीतिक दर्शन के अंतर्गत एक ऐसी विचारधारा के रूप में वर्णित किया गया है जिसमें संरचनात्मक स्तर पर एक समतामूलक समान हो, वर्ग विहीन हो, समाज में वर्ग ना हो, ऐसे समाज की स्थापना करते हैं। दुनिया में ऐसा कहीं समाज नहीं है जहां वर्ग नहीं है। तो ये आदर्शवादी स्थिति हो जाएगी, बहुत आदर्शवादी स्थिति हो जाएगी कि ये बनाया जाए। ऐतिहासिक और आर्थिक वर्चस्व के प्रतिमान ध्वस्त कर दिए जाएं, जो पुराने हैं और जो आर्थिक तरीके के जो प्रतिमान है वो सब बर्बाद कर दो, चौपट कर दो। अब क्या हो कि जब उत्पादन होगा, है ना, उनको ध्वस्त करने के बाद जो उत्पादन के साधन है उनको किस पर नियंत्रण में दे दें, समाज पर। जब पहले ही आपने सब ध्वस्त कर दिए हैं तो कैसे होगा। और ये साम्यवादी व्यवस्था आप देखेंगे चीन में और आपको कहां पर देखने को मिलेगी, रूस में, है ना। एग्जैक्ट तो नहीं, लेकिन वो इस साम्यवादी व्यवस्था के आसपास है। आपसे कभी अंतर पूछ लें कि भाई समाजवाद और साम्यवाद में अंतर क्या है, तो इनमें मुख्य अंतर यह है कि समाजवाद लोकतंत्र और स्वतंत्रता के अनुकूल है, है ना, वो लोकतंत्र में भी रहता है, स्वतंत्रता के अनुकूल भी है। जबकि समाजवाद में एक सत्तावादी राज्य के माध्यम से, है ना, एक समान समाज बनाना शामिल है। उदाहरण के तौर पर देखना, हम अगर बात करें समाजवाद की और एक बात कर रहे हैं हम साम्यवाद की, एक बात हो रही है साम्यवाद की। समाजवाद के कई सारे उदाहरण आपको देखने को मिल सकते हैं। भारत में भी एक पार्टी है जिसको आप समाजवादी पार्टी के नाम से जानते हैं, है ना। तो समाजवाद क्या है, गांधी जी जो भी, गांधी जी भी क्या थे, समाजवादी विचारधारा रखते थे। जे आ, आप देखेंगे जेपी, है ना, जयप्रकाश नारायण जिनको कहा जाता है, वो भी समाजवादी विचारधारा रखते थे। राम मनोहर लोहिया, वो भी समाजवादी विचारधारा संबंधित हुआ करते थे। साम्यवादी में क्या है, अगर इनके उदाहरण देखें तो हमने देखा कि चीन और रूस जो है वो इसके पास है। तो यहां पर आप देखेंगे चीन और रूस में लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं है। चीन में एक पार्टी है जो यहां की कम्युनिस्ट पार्टी है और उसका एक ही नेता है जो शी जिनपिंग साहब, वो बार बार वहीं के प्रेसिडेंट बनते हैं। वैसे ही रूस में आपने देखा होगा पुतिन साहब बार बार वहां के राष्ट्रपति बन रहे, व्यवस्था ही नहीं है वहां का दूसरा सिस्टम आ जाए। जबकि भारत में आप देखें या जहां पर भी समाजवाद है, ये लोग लोकतंत्र को स्वीकार कर लेते हैं, है ना। कैसा लोकतंत्र को मतलब इनकी पार्टी का विरोध करने के लिए दूसरी पार्टी हो सकती है, चुनाव लड़ सकती है, वो जीत सकती है या हार सकते हैं। तो अगर ये ऐसी व्यवस्था को स्वीकार करते हैं समाजवाद, और जो एक ही, अब ये क्या चाहते हैं कि एक पार्टी बना दी जाए, एक पार्टी के आधार पर सत्ता पावर में आ जाए, मतलब ये लोग आधारभूत जो स्वतंत्रताएं हैं वो साम्यवाद के अंदर नहीं मिलती हैं, जबकि समाजवाद के अंदर सभी प्रकार की स्वतंत्रताएं आपको मिलती हैं। क्लियर? तो क्या हुआ कि ये क्या कर रहे हैं कि एक सत्ता, एक सत्तावादी राज्य के माध्यम से एक समान समाज बनाना शामिल करते हैं, जो बुनियादी स्वतंत्रता को इंकार करता है। आपको यहां पर फ्रीडम नहीं होगा, आपको यहां पर छूट नहीं दी जाएगी, आप यहां पर स्वतंत्र नहीं होंगे।
साम्यवादी एक राजनीतिक और आर्थिक विचारधारा है। सोवियत संघ और चीन साम्यवाद से निकटता रखते हैं। यहां पर ये क्या है, उनके वो थोड़े से ज्यादा निकट हैं इस पे। तो हमने ये सारी बातें यहां पर देख ली कि भैया क्या होगा समाजवाद, क्या होगा साम्यवाद और इनमें अंतर क्या होगा, ये दोनों बातें आपने देख ली है ना। आप इनको नोट भी कर लिया करें, इनको याद भी कर लिया करें। बेसिक अंतर वो आर्थिक सामाजिक दर्शन है, ये सामाजिक राजनीतिक दर्शन है ना। इसमें सामाजिक राजनीतिक आ जाएगा, उसमें आर्थिक आ जाएगा। इतना आपको खास तौर से याद रखना है। अब क्या हुआ कि भाई ये सारी बातें चल रही थी कि भाई समाजवाद और साम्यवाद के लोग आपस में सामने लड़ जाते हैं, सामने लड़ गए। इससे क्या हुआ, हिटलर को मौका मिल गया अपना मार्ग प्रशस्त करने का। हिटलर आगे बढ़ा, हिटलर जैसे ही आगे बढ़ा, अब क्या होगा जर्मनी के अंदर, जर्मनी में आप देखेंगे कुछ रेडिकल समाधान की बात होने लगेगी। रेडिकल समाधान क्या, आमूल परिवर्तन, तुरंत परिवर्तन के लिए स्वीकार, और जो बड़े परिवर्तन हो उनके लिए भी बात करने लगे। तो ये परिवर्तन के लिए बात कौन कर रहे थे, जो क्रांतिकारी लोग थे और जो उग्रवादी या उग्र राष्ट्रवादी जो लोग थे, वो दोनों ही खेमों से, है ना, दोनों ही खेमों से अब आमूल परिवर्तन की बात उठने लगी, उनकी आवाज और तेज होने लगी कि परिवर्तन करना चाहिए, जर्मनी को अपना बदला लेना चाहिए, जर्मनी को फिर से एक शक्तिशाली राज्य के रूप में तैयार होना चाहिए। तभी क्या हुआ कि इस रेडिकलवादी जो विचार है, है ना, जो रेडिकलवादी जो विचार है, इस विचार को ताकत मिलेगी। और ताकत कैसे मिलेगी, 1923 का जो आर्थिक संकट आएगा, इससे इसको और ताकत मिलना स्टार्ट हो जाएगी, ये और मजबूत होना स्टार्ट होगा और पूरे जर्मनी में फैलेगा, है ना। और जर्मनी के लोग इससे जुड़ेंगे और वो चाहेंगे कि बड़ा परिवर्तन हो जाए। अब ऐसे नहीं चल रहा है, दोबारा से क्या हो, जर्मनी की ताकत को स्थापित किया जाए, जर्मनी फिर से साम्राज्य, मतलब जर्मनी फिर से सबसे शक्तिशाली राष्ट्रों में से एक बन जाए। अब देखना, जर्मनी द्वारा जो युद्ध लड़ा गया था, जो प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी शामिल हुआ था, तो उस युद्ध में देखते हैं कि जर्मनी ने किया क्या था, है ना। आपको ये पता है कि भाई प्रथम विश्व युद्ध 1914 से और लास्ट 1919 तक चला है, 18 तक युद्ध चला है, फिर संधि हो जाती है, फिर जर्मनी में वाइमर गणराज्य आ जाता है, राजा पदत्याग कर देता है। तो जर्मनी जब वो युद्ध लड़ रहा था, पहले विश्व युद्ध में जब जर्मनी गया था, तो उस युद्ध में आपको लड़ने के लिए दो साधन चाहिए, है ना। एक तो चाहिए है सेना और दूसरा चाहिए सेना को संभालने के लिए पैसा। तो जर्मनी ने जो पैसा लिया था, चूंकि पैसे की जरूरत क्यों पड़ी, जब भी आप युद्ध में जाते हैं या कहीं भी कुछ भी करते हैं तो आपको कैपिटल की जरूरत पड़ती है, और युद्ध में पैसा बहुत लगता है। क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि आप लड़ाई के मैदान पर कूद गए और डंडा घर भूलाए कि बोले अरे फिर लेके आ, तब तक तो खेल ही खत्म हो जाएगा। तो जब आप मैदान में गए हैं तो सैनिकों के लिए भोजन भी होना चाहिए, सैनिकों के पास हथियार भी होना चाहिए, उस हथियार में चलाने के लिए गोला बारूद भी होना चाहिए, और ये सब कैसे आएगा, पैसे से आएगा। तो जर्मनी जब युद्ध में कूद गया तो उसने, उसको ये लग रहा था कि हम जीत रहे हैं, और ये स्वाभाविक भी था कि शुरुआत में जर्मनी ने सबको खदेड़ दिया था, वो तो अमेरिका के बाद में शामिल हो जाने के बाद जर्मनी पराजित हो जाता है। तो जर्मनी इसी कारण से उसने पैसा और कर्ज पर उठाया कि सबको खदेड़ देंगे, सबका इलाका छीन छान लेंगे और अपन सब कर लेंगे, सब हो जाएगा हिसाब किताब, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसने क्या किया कि पैसा उधार लिया। ये पैसा कैसे आया, कर्जे के द्वारा आया, उधार के पैसे से लड़ा गया।
तो इसने पैसा लिया होगा नोट में या सिक्कों में, तो अब ये पैसा लिया इसने, युद्ध लड़ा, युद्ध हार गया, और हारने के बाद क्या हुआ, फिर चुकाना पड़ेगा। और जो हर्जाना लगा था, है ना, यहां पर क्या लगा था, जो फाइन लगा था जर्मनी को, फाइन किसमें देना पड़ा, सोने के सिक्कों में, स्वर्ण मुद्राओं में देना पड़ा। इस स्थिति से क्या हुआ कि जब पैसा आपने लिया कोई और तरीके से है, दिया आपने सोने की मुद्राओं में या सोने के सिक्कों के रूप में दिया है, तो जर्मनी के सोने के सिक्कों के भंडार या सोने के भंडार क्या होने लगे, खत्म होने की कगार पर आ गए, एकदम खत्म होने जैसी स्थिति पर थे। स्थिति और खराब हो गई। कैसे खराब हो गई कि जब 1923 में जब जो महामंदी का दौर आ जाएगा, हम आगे पढ़ेंगे महामंदी के बारे में, जो महामंदी का दौर आ जाएगा तो जर्मनी क्या करेगा, जर्मनी ने कर्जा और हर्जाना चुकाने से मना कर दिया कि हम ना तो कोई कर्जा चुकाएंगे ना ही हम कोई हर्जाना देंगे, क्योंकि हमारे पास है ही नहीं, आपसे जो बने वो आप कर लो और जो भी आपसे ठीक लगता है वो आप कर लो, हम कुछ नहीं चुका पाएंगे, ऐसा जर्मनी के द्वारा कह दिया गया। अब आप देखना क्या होगा कि जब जर्मनी ने ये सारी चीजें मना कर दी कि हम नहीं देंगे, हम नहीं चुकाएंगे, हमारे पास है नहीं, ना तो हम हर्जाना देंगे ना कर्जा चुकाएंगे, तो जर्मनी का एक बड़ा फेमस एरिया है जिसको कहते हैं रूर प्रदेश। यहां पर कोयले के भंडार हैं, है ना, तो ये कोयले के सबसे बड़े भंडारों में से एक है जर्मनी का, है ना। तो ये वाला इलाका जर्मनी में आप देखेंगे रेड कलर का दिख रहा है ना आपको, ये क्या है आपका, यही है रूर प्रदेश, है ना, यही क्या है आपका रूर क्षेत्र या रूर प्रदेश है। जर्मनी में कोयले का सबसे बड़ा भंडार इसी रूर प्रदेश में पाया जाता है। तो अब कोयले से ही क्या होता है भाई, कोयले से ही आपकी उद्योग चलेंगे, उसी से लाइट बनेगी, सारे काम, मतलब उद्योगों की ऊर्जा आधुनिक या उस समय पर जो युग था उसमें ऊर्जा क्या थी, कोयले से, आज भी कोयले से ही होती है। तो रूर प्रदेश पर किसने कब्जा कर लिया, फ्रांस ने कब्जा कर लिया। और ये रूर एरिया आप देखेंगे जर्मनी का प्रमुख औद्योगिक इलाका और विशाल कोयले का भंडार था, कोयले का सबसे बड़ा मेन भंडार था। उद्योग दोबारा स्थापित कर सकते, कोयला नहीं बना सकते आप दोबारा, है ना, तो कोयले का सबसे बड़ा भंडार हुआ करता था। अब जब जर्मनी ने, जर्मनी के इस इलाके पर फ्रांस का कब्जा हो गया है ना, इस पर किसने कब्जा कर लिया, इस एरिया के ऊपर, इस एरिया के ऊपर फ्रांस का कब्जा हो गया। जब फ्रांस का कब्जा हो गया, अब जर्मनी तो लड़ सकता नहीं था, अपने पास व्यवस्था नहीं थी तो लड़ें क्या, तो जर्मनी ने विरोध करने का एक नया तरीका निकाला जिसको कहते हैं निष्क्रिय प्रतिरोध। ये निष्क्रिय प्रतिरोध किसके खिलाफ किया गया, फ्रांस के विरुद्ध किया गया। क्यों किया गया फ्रांस के विरुद्ध, क्योंकि फ्रांस ने रूर एरिया पर कब्जा कर लिया था, इसी कारण से ये निष्क्रिय प्रतिरोध किया गया। क्या था ये निष्क्रिय प्रतिरोध में, तो निष्क्रिय प्रतिरोध में क्या होगा, जर्मनी अब उसके पास सोना खत्म था, उसके पास हालत ये थी नहीं कि वो चुका पाए, तो उसने बड़ी मात्रा में अपनी मुद्रा छापी और कागजी मुद्रा छापी और दिन भर छपाई जाती, जितनी छाप सको उतनी छाप, वो बहुत ज्यादा मात्रा में मुद्रा छापना स्टार्ट कर दिया। तो अब इस मुद्रा छापने से हो क्या रहा था कि भाई ज्यादा मुद्रा छापेंगे तो उसकी कीमत खराब हो जाएगी। देखो आप ऐसे मान के चलना कि कोई भी चीज की कीमत कब तक है, जब तक वो पर्याप्त मात्रा में बाजार में है। आप जैसे अभी गर्मियों में देखेंगे, अभी टमाटर क्या होगा, टमाटर भी सत्तर अस्सी पहुंच जाएगा, कई बार आपने देखा होगा। क्यों होता है कि कोई टमाटर का उत्पादन कम हो जाता है। जब टमाटर का उत्पादन कम हो जाता है, लेकिन खाना तो हमको आपको सबको है ना, सब लोग बोले ठीक है अभी मिल नहीं रहा बाजार में, तो फिर जब अभी मिलता है तो अपन मोल भाव करते हैं, कैसा कि भाई बीस का दे रहा होगा, नहीं नहीं पंद्रह का लगा लो, अपन ऐसे बात करते हैं, क्योंकि टमाटर पर्याप्त मात्रा में है इसलिए इसकी कीमत खराब है। अब जब टमाटर कम आता है बाजार में तो क्या होता है कि दुकानदार ने देखा कि आया नहीं है तो आज उसने चालीस का बेचा, उसका कुछ बच गया, बोले कल भी नहीं आया, बोले साठ रुपए लेना है तो लो नहीं तो निकल लो। तो फिर क्या होता है, कीमत बढ़ जाती है। अब चीजें ज्यादा आ जाएगी बाजार में, कोई भी चीज ज्यादा होगी तो उसकी कीमत क्या हो जाएगी, गिर जाएगी, उसकी वैल्यू क्या होगी, गिरेगी, उसकी जो बाजार के अंदर या जो उसकी वैल्यू है वो क्या होगी, धीरे धीरे गिरना स्टार्ट हो जाएगी। वही होगा रुपए के साथ भी, वही होगा मुद्रा के साथ भी। इनने मुद्रा इतनी मात्रा में छाप दी है ना, इनने मुद्रा इतनी मात्रा में छाप दी कि क्या होगा कि अब उसकी कीमत गिरना स्टार्ट हो गई। आपको एक और उदाहरण देकर देता हूं, जैसे पैसा सब जगह बढ़ा है, है ना। आप देखना पहले क्या होता था कि घर में कभी जाओ आप तो एक रुपए दो रुपए आपको मिला करते थे, एक रुपए दे दिया किसी ने, दो रुपए दे दिया, पांच तो बहुत बड़ी चीज होगी, पांच में लगाए तो पांच दस में लगाए तो बहुत बड़ी चीज हुआ करती, एक रुपए दो रुपए दे दिए, उतने में अपना काम हो जाता था। लेकिन आजकल होता क्या, अब पैसा क्या है ज्यादा आ गया तो पैसे की कीमत कम हो गई। पहले एक दो रुपए में जो चीजें आती थी वो क्या हो गई हैं, अब पैसे की वैल्यू कम हो गई है। पहले एक रुपए की सोलह छोटी छोटी टॉफी आ जाती थी, एक रुपए की दो टॉफी आती थी, आजकल वही दो रुपए की एक आने लगी। क्या हो गई, कीमत पैसे की खराब हो गई, या हम ये कहें कि महंगाई बढ़ गई है। ठीक, जैसे आप एक उदाहरण के तौर पर देखना, पहले भिखारियों को एक दो रुपए दे दो तो वो बड़ी खुशी से लेते थे, आजकल एक दो रुपए दो ना तो वो एक रुपए दिया तो एक बार वो पैसा देखते हैं, एक बार आपकी शक्ल देखते हैं कि बोले यार ये तो मुझसे ही गरीब लग रहा है, एक रुपए दे रहा है। तो कीमत क्या हो गई, घट गई, क्योंकि ज्यादा आ गया है। जब कम होगा तो उसकी कीमत ज्यादा होगी, क्योंकि उसमें आप ज्यादा चीजें खरीद पाएंगे। तो जर्मनी ने क्या किया, ज्यादा मात्रा में जब पैसा छाप दिया तो फिर क्या होगा, सबके अपने पास भी इतना है। तुम बोलेगे आप किसी ने गड्डी दिखाई, अपन ने सूटकेस खोल दिया, बोले देखो इतना पड़ा, तो पैसे की कीमत क्या होगी, कम हो जाएगी। और मार्क जो है वो क्या है, मार्क जर्मनी की मुद्रा का नाम था, जिसको हम मार्क के नाम से जानते हैं, जो उस टाइम पर चलती थी। क्या होगा, जर्मनी ने जब कागजी मुद्रा छापी जिसको मार्क कहा गया, इसकी ज्यादा छपाई कर दी गई तो इस मुद्रा का मूल्य क्या होगा, गिर जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस मुद्रा का मूल्य गिर जाएगा। जैसे आप देखेंगे भारत का जो रुपया है, रुपया का निशान ये है, और रुपया को अगर हम डॉलर में कन्वर्ट करते हैं, है ना, तो एक डॉलर के बराबर क्या कीमत आती है, एक डॉलर के बराबर क्या कीमत आती है भैया, सत्तर पचहत्तर रुपए के आसपास, चौहत्तर रुपए के आसपास कीमत आती है। एग्जैक्ट नहीं है लेकिन इतने के आसपास कीमत आती है। मतलब अमेरिका का एक डॉलर और भारत के चौहत्तर रुपए बराबर होंगे अंतरराष्ट्रीय बाजार के अंदर। अगर हम ज्यादा रुपया छाप देंगे, छापते ही चले जाएंगे, तो कीमत क्या होगी, इसकी कीमत गिरना स्टार्ट हो जाएगी। कभी सात सौ चालीस हो जाएगा, कभी चौहत्तर सौ हो जाएगा। ऐसे क्या होगी, जब आप छापते जाएंगे, सबके पास मिलता जाएगा, तो ये जीरो बढ़ते चले जाएंगे, कीमत आगे बढ़ती चली जाएगी। वही हुआ जर्मनी के साथ कि इसने बिना सोचे समझे मुद्रा को छापना चालू कर दिया, तो उसकी कीमत क्या हो गई, लगातार गिरना स्टार्ट हो गई, वो धीरे धीरे गिरती चली जाती है। ये तीन चार महीनों के उदाहरण आप देखेंगे मार्क के, कैसे अप्रैल में मार्क की कीमत एक डॉलर के बराबर, मतलब एक डॉलर में कितने मार्क आते थे? चौबीस हजार मार्क थे। खराब थी कीमत, और खराब हुई। अब अप्रैल के बाद, अप्रैल के बाद क्या आएगा? मई, जून, जुलाई, है ना, जून दो महीने बाद क्या हो गई? तीन लाख तिरपन हजार। फिर अगस्त में क्या हो गई? छियालीस लाख इक्कीस हजार। फिर दिसंबर में क्या हो गई? नौ करोड़ अट्ठासी लाख साठ हजार रुपए या साठ हजार मार्क। तो आप क्या देख रहे हैं, इससे कीमत क्या हो रही है? लगातार गिर रही है ना, लगातार आप छापते जा रहे हैं तो लगातार गिर रही है, लगातार कीमत गिरती जा रही है। मतलब अब आपको कुछ भी खरीदना होगा तो एक मार्क में तो कुछ नहीं आएगा। आपके देश के अंदर की स्थिति भी खराब होगी और देश के बाहर की भी स्थिति खराब होनी थी। तो क्या होगा, मार्क की कीमत लगातार गिर रही है नीचे की तरफ और मार्क की कीमत गिर रही है, अंतर्राष्ट्रीय चीजों से बाजार चीजें आ नहीं पा रही हैं और स्थानीय बाजार में जरूरत की चीजें हैं उनकी कीमत क्या हो रही है, ऊपर की तरफ जा रही है और इसकी कीमत क्या हो रही है, नीचे की तरफ जा रही है। हालात ये हो गए जर्मनी के अंदर कि पाव रोटी, जो अपन रोटी लेते हैं ना होटल से, हमारे यहाँ रोटी चलती है, उनके यहाँ पाव रोटी चलती है, तो पाव रोटी खरीदने के लिए एक एक बैलगाड़ी नोट ले जाने पड़ते थे, तब जाकर आप पाव रोटियां खरीद पाते थे। ये देखो, ये पाव रोटी खरीदने के लिए नोट ले जा रहे हैं, देख रहे हो, एक बैग, दो बैग, और बैलगाड़ी उसमें घोड़ा गाड़ी में चढ़ा रहे हैं। ये जब ये उतने चढ़ा देंगे तब जाकर इनको दस पंद्रह पाव रोटी मिल पाएगी, तो ये खुद खा पाएंगे, परिवार को खिला पाएंगे। तो क्या हो गया, ज्यादा कीमत छापने से मुद्रा का अवमूल्यन हो गया, मुद्रा की कीमत लगातार गिरते चली गई। और फिर इसमें आप देखेंगे कि जैसे ही कीमत धीरे धीरे गिरते चली गई, गिरते चली गई, तो हालत आप देख रहे हैं कि एक बैलगाड़ी नोट ले जाने पड़ रहे हैं पाव रोटी खरीदने के लिए। अब इससे क्या हुआ कि ये पूरा कांड जो है वो दुनिया भर में फैला, तो दुनिया भर के लोगों की हमदर्दी किसके प्रति हो गई, जर्मनी के प्रति हो गई कि नहीं यार इसके साथ गलत युद्ध किया था जर्मनी में, लेकिन जर्मनी के दूसरे लोगों ने युद्ध किया या सम्राट ने युद्ध करवाया, जनता को जबरदस्ती इसमें पिसवा दिया गया। तो दुनिया भर से जर्मनी के लोगों को क्या मिलने लगी, हमदर्दी मिलना स्टार्ट हो जाती है। जर्मनी में जो स्थिति बनी जहां पर कीमतें इतनी ज्यादा गिर गईं, जब कीमतें ज्यादा गिर जाती हैं तो ये स्थिति बन जाती है आपकी क्या, अति मुद्रास्फीति की, है ना, इसको कहते हैं अति मुद्रास्फीति। जब कीमतें बेहिसाब आपकी, सॉरी, जब कीमतें आपकी बेहिसाब बढ़ जाती हैं, आपके रुपए की वैल्यू आपकी क्या होती है, कम हो जाती है मुद्रा की वैल्यू, और आपकी जरूरत की चीजें बहुत बेहिसाब बढ़ जाती है, उसको कहते हैं अति मुद्रास्फीति। ठीक, जर्मनी में यह स्थिति बनी और इस स्थिति से निकालने के लिए जर्मनी की ये हालत थी, हमने अभी देखा है, अभी जस्ट अपन ने देखा है ना, आपने देखा होगा कि जर्मनी की ये हालत हुआ करती थी भाई, एक एक पाव रोटी खरीदने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ रहा था, बहुत दूर दूर तक जाना पड़ रहा था, और महंगाई क्या थी कि लगातार बढ़ते चली जा रही थी, बैलगाड़ी भर भर के आप नोट ले जा रहे हो तब पाव रोटी मिल पा रही है। तो इतनी हालत खराब थी और दुनिया भर से इसको समर्थन मिल रहा था, तो अमेरिका ने ठाना कि भाई अब हम इसको इस चीज से निकाल लेंगे, मतलब जो अति मुद्रास्फीति की समस्या जर्मनी में बन गई है हम इससे निकाल लाएंगे। इसके लिए एक योजना तैयार की गई जिसको कहा गया डाब्स योजना।
है ना। ये डॉब्स योजना क्योंकि डॉब्स के द्वारा बनाई गई तो इसको डॉब्स योजना कहा गया। ये अमेरिका के द्वारा बनाई गई योजना थी और जर्मनी को उसकी स्थिति से निकालने के लिए, जर्मनी की जो अति मुद्रास्फीति की कंडीशन बन गई थी उससे निकालने के लिए योजना तैयार की गई थी। इसमें क्या होना था इस योजना के अंतर्गत, जो हर्जाने की शर्तें हैं उनको दोबारा से तय किया जाए, ये योजना ये कहती थी। जो विश्व युद्ध के जुर्माने के तौर पर जो पैसा लगा था ना, उस पैसे को दोबारा से तय किया जाए, दोबारा से शर्तें तय की जाए ताकि जर्मनी पर बहुत लोड ना पड़े। इसके लिए अमेरिका ने एक प्लान बनाया था, इसको कहते हैं हम डॉब्स योजना के नाम से। क्लियर? तो अब आगे हम ये देखेंगे महामंदी का दौर कैसे आएगा, तो आगे वाले वीडियो के अंदर हम ये सारी बातें यहां पर पढ़ेंगे। Magnet Brains ने आपकी सुविधा के लिए, ताकि आपकी पढ़ाई निरंतर चलती रहे, अपना एक ऐप डेवलप किया है और अपनी एक वेबसाइट डेवलप की है। ऐप को आप प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का उपयोग करने के लिए गूगल पर टाइप करें magnet brains dot com। जैसे ही टाइप करेंगे आप पहले लिंक पर एंटर करेंगे, Magnet Brains की वेबसाइट पर प्रवेश कर जाएंगे। जैसे ही वेबसाइट में जाते हैं आप तो आपको मैग्नेट ब्रेन का पेज मिलेगा। वहां पर आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे कि आपको English medium, Hindi medium, spoken, NTSC, जो भी आपको करना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप Hindi Medium के तो आपने सेलेक्ट किया Hindi Medium, फिर आप क्लास सेलेक्ट करेंगे। माना कि आप class 9th की है तो आपने class 9 सेलेक्ट की। क्लास सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने सभी टीचर अवेलेबल हो जाएंगे। ये सारे टीचर आपके सामने होंगे। आपको जिस भी सब्जेक्ट के बारे में पढ़ना है, फिजिक्स के बारे में, केमिस्ट्री के बारे में, है ना, मैथ के बारे में, सोशल साइंस के बारे में और दूसरे सब्जेक्ट भी रहेंगे वहां पर। तो आपको जिसके बारे में पढ़ना है तो आप क्या करें, वॉच नाउ पर क्लिक करें। मान लीजिए कि आप सामाजिक विज्ञान पढ़ना चाह रहे हैं, आप इतिहास पढ़ना चाह रहे हैं, तो आपने देख लिया कि भाई हमारी किताब यही है, भारत और समकालीन विश्व। आपने वॉच नाउ पर क्लिक किया। जैसे ही आप वॉच नाउ पर क्लिक करते हैं तो होता क्या है, ये प्लेलिस्ट खुल जाती है। हर चैप्टर में कितने वीडियो हैं, कितने कॉन्सेप्ट वीडियो है, सॉल्यूशन या और एमसीक्यू, सारी आपकी डिटेल यहां आ जाएगी। आपने क्लिक किया कि भाई हमको ये वाला वीडियो देखना है, आपने क्लिक किया, वीडियो चले गया। अब उसके बाद आपको लगा कि यार ये नहीं, अगला देखना चाहिए, हम मजा आ रहा है और पढ़ने में मन लग रहा है, तो आपको अगला देखना चाहिए, तुरंत नेक्स्ट दबाओ तो आपको अगला आ जाएगा। लाइन से सीक्वेंस तरीके से आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी, आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी। Magnet Brains Hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। वीडियो प्राप्त करने के लिए आप Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करें, जो भी वीडियोस आते हैं उनको लाइक करें और अपने दोस्तों में जरूर से शेयर करें। कमेंट कर कर हमें भी बताएं कि वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।